दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सभी लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, प्लीज यार बहुत सारे लोग चैनल पे विजिट कर रहे हैं, लेक्चर्स को भी देख रहे हैं, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। भाई याद से इतना मेहनत कर रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट इतना काम कर रहा हूँ, तो प्लीज यार याद से आपको वीडियो को लाइक भी कर देना चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना चाहिए, मुझे बोलने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों rank of matrix. चलते हैं वन बाय वन चीजों को स्टार्ट करते हैं। मैं पहले से ही बोलते आया हूँ कि अगर आप बहुत अच्छे तरीके से अपनी चीज़ों को कंप्लीट करना चाहते हो और भी अच्छे तरीके से, तो Pradeep Giri Academy जो हमारा एप्लीकेशन है वहाँ पे आपके कोर्सेज चल रहे हैं, वहाँ पे जाके आप अपने कोर्सेज ले सकते हो। अगर आपके यूनिवर्सिटी के कोर्सेज वहाँ नहीं दिख रहे हैं तो आप पर्सनल मैसेज करो, आपका सिलेबस आप भेज दो, आपको आपके अकॉर्डिंग कोर्सेज बन के मिल जाएगा। चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज, कुछ बेसिक स्टेप्स आपको पता होने चाहिए मैट्रिक्स के अंदर। जैसे अगर सपोज यहाँ पे ये मैट्रिक्स है, अगर सपोज मुझे यहाँ पे वन लेकर आना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, तो मेरे पास दो ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट मेरे पास ये है, मैं क्या करूंगा पता है, आर वन को डिवाइड बाय माइनस टू करूंगा। अगर सपोज यहाँ पे फाइव है तो R one divide by minus five करूंगा। अगर समझो यहाँ पे सिक्स है तो R one divide by six करूंगा। पहला स्टेप क्लियर हो गया, यस सर। अब दोस्तों अगर समझो स्टेप नंबर सेकेंड अगर मुझे अप्लाई करना है, अगर यहाँ पे अगर आप देखो यहाँ पे वन दिख रहा है तो मैं यहाँ पे ऐसे भी कर सकता हूँ, आर वन और are to को मैं क्या कर दूंगा दोस्तों, इंटरचेंज। इंटरचेंज को हम ऐसे भी लिखते हैं, आप ऐसे भी लिख सकते हो, बट मेरे हिसाब से आप ऐसे लिखोगे तो ये वाला जो रो है दोस्तों ऊपर चले जाएगा और वो वाला रो है दोस्तों नीचे आ जाएगा। तो आप ऐसे भी कर सकते हो, अगर कहीं पे रिक्वायरमेंट लगी तो आपको पता होना चाहिए। अब बात आ रहा है कि सर normal form क्या होता है, तो normal form में अगर कोई भी आपको इस तरह से दिया होगा तो पहला काम है आपको यहाँ पे वन लाना है, फिर आपको उसके नीचे आपको ऐसे नीचे की ओर देखना है, नीचे की ओर जो भी उसके रोज दिखाई दे रहे हैं, देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे क्या करना है, ये पूरा का पूरा क्या करना है, जीरो लेकर आना है। फिर आपको नीचे की ओर देखने के बाद फिर सामने देखना है, सामने यहाँ पे जो भी दिखाई दे रहा है कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन से इसे भी जीरो लेकर आना है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे जो भी एलिमेंट आपको मिलेगा वहां पे आपको क्या करना है, वन लेकर आना है। वन कैसे करना है, अगर समझो यहाँ पे फाइव है तो आप R two divide by five कर दो, अगर समझो यहाँ पे नाइन है तो R two divide by nine कर दो, अगर इनकेस यहाँ पे टू बाय फाइव है तो R two divide by two by five कर दो। मैं ऐसा स्टेप्स बताऊंगा दोस्तों जिससे आप पूरा का पूरा सम सॉल्व करोगे। बस अगर आप एक सम अगर सॉल्व कर लो ना तो इस टाइप का कोई भी सम आप सॉल्व कर लोगे। मैं ऐसे स्टेप्स बताऊंगा। अगर आप बुक में इसके स्टेप्स देखोगे, इवन मैंने बोला है कि बहुत सारे टीचर्स तो बुक के सेम टू सेम स्टेप्स आपको यहाँ पे बता देते हैं, बट मेरा हमेशा से मानना ये रहा कि अगर सम चेंज होके आया तो आप क्या करोगे, इसलिए आपको स्टेप्स के ऊपर जाना है, जो चीजें मैं यहाँ पे बताऊंगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे वन आने के बाद आपका नेक्स्ट टारगेट ये है, ये जीरो करो, फिर आपको ये जीरो करना है, एंड नेक्स्ट आपको क्या करना है, इसी तरह से आपको आगे की ओर बढ़ते जाना है। मैं सम सॉल्व कराऊंगा, आपको बताऊंगा। तो इससे ही हम क्या बोलेंगे दोस्तों, normal form.
अब दोस्तों अगर आपने सम को पूरा का पूरा सॉल्व किया, अगर सपोज आपको इस तरह से फॉर्म मिला, normal form इस तरह से आपको दिखाई दिया, तो आप यहाँ पे rank of matrix अगर आपको लिखने के लिए आया तो आप कैसे लिख सकते हो। तो दोस्तों आइडेंटिटी मैट्रिक्स यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या दिखाई दे रहा है दोस्तों, यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे अगर आप आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिख रहा है तो यहाँ पे दोस्तों वन वन कितना दिखाई दे रहा है, टू, तो ये rank of matrix कितना आएगा दोस्तों, टू। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स यहाँ पे दिख रहा है तो यहाँ पे वन कितने हैं दोस्तों, थ्री है, तो rank of matrix कितना आएगा, थ्री आएगा। आप मुझे प्लीज यहाँ पे कमेंट करके बताओ कितना rank of matrix आएगा, प्लीज कमेंट करना यहाँ से। अब दोस्तों ये देखो ये सम है, मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज को ये क्वेश्चन दिखाई देता है पीवाईक्यूज में, तो मैं चाहता हूँ कि इस क्वेश्चन को ही सॉल्व करूँ और बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करता हूँ और बहुत ही स्पेशल स्टेप्स के साथ सॉल्व करता हूँ। अगर आप ये सम अगर अच्छे से आप सॉल्व कर लिए तो इसके बाद आप कोई भी सम सॉल्व करो आपको सॉल्व करने आएगा। पहला स्टेप सर ने क्या बोला, यहाँ पे वन आना चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, ये देखो ये वाले वन को मैं ऊपर कर सकता हूँ, तो ये कौन से वन कौन से रो में है, सेकेंड रो में, मुझे कहाँ पे लेकर आना है, फर्स्ट में, तो मैं क्या कर रहा हूँ आर टू को आर वन के साथ इंटरचेंज कर रहा हूँ। अब देखो भाई इंटरचेंज कर रहा हूँ तो यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे डेटा लिख रहा हूँ। देखो ये जो सेकेंड रो है ऊपर आ जाएगा one minus one minus two minus four, और फर्स्ट वाला नीचे आ जाएगा two three minus one minus one, और बाकी का three one three minus two as it is, six three zero minus seven as it is. अब यहां तक का पार्ट होने के बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप देखो perfectly one minus one minus two minus four two three minus one. अब यहाँ पे ये हमने लिखने के बाद अब नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है दोस्तों, नेक्स्ट स्टेप की ओर हमें बढ़ना है। और नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है दोस्तों, अब नेक्स्ट स्टेप देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं। अब मैं क्या करूंगा, ये जो एलिमेंट्स है दोस्तों ये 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 तीनों एलिमेंट्स हम क्या करेंगे, जीरो लेकर आएंगे। अब ये तीनों जीरो कैसे आएंगे दोस्तों, कौन से रो में है दोस्तों, सेकंड रो में, कौन से रो में है दोस्तों, थर्ड रो में, कौन से रो में दोस्तों, फोर्थ रो में। देखो मैं आपको सिखा रहा हूँ कौन से रो में, सेकंड रो में, तो मैं यहाँ पे देखो आर टू लिख रहा हूँ। मैं हमेशा किसका रेफरेंस लूंगा दोस्तों, पता है इसका, ये वाले का रेफरेंस लूंगा। मैं इसमें भी जीरो कर सकता हूं, पर मेरे लिए सबसे अच्छा मैं इसको नॉर्मल सा बच्चा भी सॉल्व कर सकता है। देखो इसको जीरो लाना है, इसका रेफरेंस लूंगा, तो मैं रेफरेंस किसका ले रहा हूं दोस्तों, आर वन का। सर यहाँ पे नंबर कौन सा है, टू है, टू का अपोजिट नंबर क्या होता है, माइनस टू। हो गया फॉर्मूला रेडी सर, बहुत ईजी है। यहाँ पे इसको अगर मुझे जीरो लेकर आना है तो दोस्तों कौन सा रो है, आर थ्री, इसका रेफरेंस लूंगा आर वन का ही, तो यहाँ पे नंबर क्या था, थ्री का opposite minus three. R four reference R one का, सिक्स का अपोजिट माइनस सिक्स। अब देखो दोस्तों यहां तक का पार्ट हो गया। अब आप क्या करोगे, देखो आप यहाँ पे सबसे पहले देखो जो R one R one R one जो पीछे लिखा है उसको एज इट इज आप कॉपी कर दो।
कॉपी कर दिया। अब यहाँ पे ये कॉपी करने के बाद ये तीनों वैल्यूज आपके जीरो आ जाएंगे। अगर आप आप फॉर्मूले में पुट करोगे तो भी आपको पता चल जाएगा, तो पुट करने की जरूरत नहीं। अब आपको कैल्सी का यूज करना है, इसलिए मैंने कैल्सी के ऊपर वीडियोस बनाए हैं। How to use scientific calci, Pradeep Giri academy search करो, आपको तुरंत पता चल जाएगा। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले ये वाले फॉर्मूले की हेल्प से, ये वाले फॉर्मूले की हेल्प से ये तीनों वैल्यूज हम फाइंड आउट करेंगे। और मैं तो बोलता हूँ कि प्लीज आप मेरे साथ एक बार प्लीज प्रैक्टिस करना, तो ही आपको आएगा फाइंड आउट करने। देखो मैं यहाँ पे are to का वैल्यू क्या है दोस्तों, देखो मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिख रहा हूँ R two minus two R one. अब मैं जब ये फाइंड आउट करूंगा तो इसके ऊपर ये वाला स्टेप ये है दोस्तों, तो यहाँ पे are to का वैल्यू क्या है दोस्तों, थ्री है, minus two into R one क्या है दोस्तों, माइनस वन है, तो यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों, फाइव। ये सॉल्व करने जा रहा हूँ तो सेम are to का ही है, तो अब देखो ये सॉल्व करो तो इसके ऊपर वाला वैल्यू ये है, तो यहाँ पे are to कितना है दोस्तों, माइनस वन, माइनस टू और माइनस टू, क्या बात है, थ्री। अब देखो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट है, देखो भाई ये सॉल्व करना इसके ऊपर, इसके ऊपर मतलब ये, सबको यही नहीं समझता कि सर पुट कहाँ पे करूं। तो are to का वैल्यू क्या है दोस्तों, value of R two is minus one, minus two और माइनस फोर, तो फाइनली आंसर कितना है दोस्तों, सेवन। तो परफेक्टली हमने सभी वैल्यूज को यहाँ पे क्या कर दिया दोस्तों, लिख दिया। अब ये फॉर्मूले का यूज हो गया, तो मैं जानबूझ के अब ये फॉर्मूला लिख रहा हूँ R three minus three R one. अब जहां पे मैं वैल्यूज पुट करूंगा, ये देखो यहाँ पे, तो ये वाला लेना है इसके लिए, ये वाला लेना है इसके लिए, ये वाला लेना है। अब आर थ्री का वैल्यू क्या है दोस्तों, वन है, माइनस थ्री है, और आर वन का वैल्यू क्या है दोस्तों, यहाँ पे माइनस वन है, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या है दोस्तों, फोर। आर थ्री का वैल्यू क्या है दोस्तों, थ्री है, माइनस थ्री, आर वन क्या है दोस्तों, माइनस टू, तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों, nine, three, minus three, minus two. R three कितना है दोस्तों, इस वाले के लिए माइनस टू और माइनस थ्री, आर वन कितना है माइनस फोर, तो यहाँ पे कितना है टेन है। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, next R four minus six R one, R four कितना है थ्री है, माइनस सिक्स आर वन कितना है माइनस वन, तो यहाँ पे आंसर कितना आएगा नाइन। आर फोर कितना है जीरो है, माइनस सिक्स आर वन कितना है minus two, zero minus six minus two twelve है। आर फोर कितना है दोस्तों माइनस सेवन है, माइनस सिक्स आर वन कितना है दोस्तों माइनस फोर, तो यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों सेवनटीन। तो देखो यहाँ पे आर फोर का वैल्यू हमने लिखा दोस्तों, आर फोर का value minus seven minus six R one, तो यहाँ पे zero minus six, yes perfectly हमने सभी वैल्यूज को लिख दिया। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद दोस्तों, अब मैंने बोला कि जैसे ही आप रो अप्लाई करते हो तुरंत आपको कॉलम अप्लाई करना है।
तो आपको normal form में आप अपने आप पहुंच जाओगे। दोस्तों अब देखो मैं कॉलम में आ जा रहा हूँ, अगर मुझे कॉलम में जाना है तो दोस्तों ये देखो ये मेरा पहला कॉलम है, दूसरा कॉलम है, तीसरा, तो मुझे ये तीनों को जीरो करना है। मैंने आपको बोला था ना जैसे ही आप इसके नीचे के सभी वैल्यू जीरो किए फिर नेक्स्ट टारगेट आपका ये जीरो करना है कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन से। और कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन तो बहुत मजा है। देखो ये कौन सा रो है दोस्तों, सी टू है, किसका रेफरेंस लूंगा, सी वन का। कौन सा रो है दोस्तों, सी थ्री है, किसका रेफरेंस लूंगा, सी वन का। कौन सा रो है दोस्तों, सी फोर है, किसका रेफरेंस लूंगा, सी वन का। यहाँ पे क्या दोस्तों माइनस वन, अपोजिट क्या आएगा प्लस वन, तो लिखने की जरूरत नहीं है। माइनस टू अपोजिट क्या आएगा plus two, minus four opposite क्या आएगा प्लस फोर। सर फॉर्मूला तो आपने एक झटके में बता, बनाना सिखा दिया है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से अच्छे से चीजों को समझने की कोशिश करोगे तो देखो दोस्तों, देखो सबसे पहले चेंज क्या नहीं होगा दोस्तों, सी वन चेंज नहीं होगा। तो देखो मैं यहाँ पे सेम टू सेम सभी वैल्यूज रख रहा हूँ और आपको पता है ये सभी वैल्यूज जीरो आएंगे। और हमेशा याद रखना कॉलम की वजह से इसमें कोई चेंजेस नहीं होने वाला है, बस ये जीरो लिखने के बाद एज इट इज पूरा लिख दो, कोई चेंजेस नहीं आएगा दोस्तों। देखो फाइव है, थ्री है, सेवन है, फोर है, नाइन है, टेन है, नाइन है, ट्वेल्व है, सेवनटीन है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं मुझे तीन घंटे में पूरा का पूरा बस यही पेपर सॉल्व करना है तो करो। C two plus C one करो भाई, सी टू को सी वन के साथ प्लस करो फाइव आएगा। सी थ्री को टू सी वन करो, सी थ्री है टू सी वन करो, सेम आएगा, कोई चेंजेस नहीं आएगा, बस यहाँ पे जीरो। अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट होने के बाद अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट स्टेप। यहाँ तक अब बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पूरा का पूरा स्टेप सॉल्व कर दिया। अब नेक्स्ट पार्ट, अगर मैं नेक्स्ट पार्ट की ओर बढ़ता हूँ तो देखो अब मेरा नेक्स्ट टारगेट क्या हो जाता है, ये वन है तो अब इसको वन करना है। तो मैं क्या करूंगा, are to को डिवाइड बाय क्या करूंगा दोस्तों फाइव। देखो मेरा स्टेप इतना अच्छा है, अगर आप देखोगे ना तो टीचर्स लोग क्या करते हैं पता है, बुक में जो स्टेप्स लिखा है वही सेम बता देते हैं, यहाँ पे ऐसा आएगा। अरे भाई यहाँ पे ऐसा आएगा तो बाकी सब में सर कैसे आएगा, मैं कैसे समझूंगा कि बाकी सब में ऐसा करना है। क्योंकि देखो यहाँ पे आप वन लाने के लिए ना फाइव माइनस फोर करते तो भी वन आ जाता, पर ये हर बच्चे को नहीं समझेगा। ये हर बच्चे को अभी के लिए फाइव माइनस फोर आ गया, वन आ गया, ठीक है, अब are to minus आप आर थ्री करो अभी आ जाएगा, पर हर केस में नहीं होगा। तो मैं ऐसा आपको तरीका बता दूंगा कि हर सम आप वैसे सॉल्व करो आपका आंसर आएगा। आप पहले इसको वन कर दो भाई, चाहे कोई भी नंबर आ जाए यहाँ पे आपको कुछ सोचना नहीं है, एक नॉर्मल सा बच्चा भी इसको सॉल्व कर सकता है। इसी के नाम पे एक सब्सक्राइबर तो दे दो भाई। अब यहाँ पे मस्ती कर रहा हूँ, नहीं देना है नहीं दोगे चलेगा, बस मैं मेरा मेहनत कर रहा हूँ। देखो ये देखो आर वन सेम है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये वाला ही पार्ट आपका पूरा का पूरा सेम आएगा, ये वाला भी पार्ट दोस्तों आपका पूरा का पूरा सेम आएगा। अब मैटर है दोस्तों are to का, are to का डिवाइड बाय फाइव है तो ये तो जीरो होगा, ये वन है, ये दोस्तों थ्री बाय फाइव है और ये सेवन बाय फाइव। अब यहाँ तक का पार्ट हो गया। फिर से जैसे यहाँ पे वन आया तो नीचे देखो जीरो, बाजू में देखो जीरो। अब देखो दोस्तों मैं यहाँ पे जीरो लाने की कोशिश करूंगा तो देखो यहाँ पे नीचे जीरो करना है, मतलब किसको जीरो करना है, आर थ्री को विथ रिस्पेक्ट टू। अब मैं ये वाले वन का रिस्पेक्ट लूंगा are to का, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस फोर। आर फोर को जीरो करना है विथ रिस्पेक्ट टू क्या लूंगा दोस्तों, ये वाला are to, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस नाइन।
अब यहाँ पे अगर मैं लिखने की कोशिश करूँ तो क्या चेंजेस होगा दोस्तों? देखो सबसे पहली बात are to change होगा, are to नहीं चेंज होगा, जीरो है, वन है, थ्री बाय फाइव है, सेवन बाय फाइव है, और जो आ गया है उसमें कोई चेंजेस नहीं होने वाला है। अगर आप चेंज करोगे तो कोई चेंज नहीं होगा। और आपको पता है ये दोनों फॉर्मूला हम क्यों अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे जीरो लाने के लिए, तो ये जीरो लिख दो। तो बस बचे हुए आपको फोर वैल्यूज क्या करने हैं दोस्तों, फाइंड आउट करने हैं। तो अगर आप इनिशियली बहुत अच्छे से सम को सॉल्व करते हो तो आप आराम से लास्ट तक भी बहुत अच्छे से पहुंच सकते हो। अब देखो ये, ये वाला दोनों फाइंड आउट करने के लिए आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, R three minus four R two. R three कहाँ पे है दोस्तों, आर थ्री कितना है, नाइन है। देखो आर थ्री नाइन है, माइनस फोर, are to का वैल्यू क्या है दोस्तों, थ्री बाय फाइव। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे thirty three, thirty three by five, और सेम ये वाले के लिए भी यही फॉर्मूला है। तो आर थ्री कितना है दोस्तों, टेन है, माइनस फोर, are to कितना है दोस्तों, सेवन बाय फाइव। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे ट्वेंटी टू बाय फाइव। देखो जो आ रहा है वही हम रख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो अब ये फॉर्मूले का यूज कर रहा हूँ। देखो मैं जानबूझ के फॉर्मूले को यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि फोकस हुआ, ऐसे आप रफ में यहाँ पे रख लिख दिया, लिख दिया करो कि जिससे आपको फोकस रहे, गलती से इसमें मत पुट कर देना। आप देखो फोर्थ रो में जाना है तो ये फॉर्मूला है, फोर्थ रो के लिए यहाँ पे वैल्यू क्या है दोस्तों, ट्वेल्व माइनस नाइन, क्योंकि मैं देखो यहाँ पे हूँ तो ये वाला वैल्यू लेना होगा, थर्ड वाला, twelve minus nine, R two कितना है दोस्तों, थ्री बाय फाइव। तो फाइनली हमारा वैल्यू कितना है दोस्तों, thirty three, thirty three by five. और दोस्तों यहाँ तक का हो गया। अब देखो ये, तो ये सेवनटीन माइनस नाइन, यहाँ पे अगर आप देखोगे are to का वैल्यू कितना है दोस्तों, सेवन बाय फाइव, तो यहाँ पे ट्वेंटी टू बाय फाइव। अब देखो दोस्तों इसके बाद भी सम ना बहुत आसानी से सॉल्व हो सकता है। यहाँ पे अगर आपको जीरो लेकर आना है तो हो जाएगा, बट मैं ऐसा स्टेप्स बताऊंगा कि वो स्टेप हर एक सम में सॉल्व होगा, तो इसलिए मैं जानबूझ के यहाँ पे वन आया ना। अब देखो ये दोनों को पहले आप जीरो करो, ये दोनों को जीरो करने के लिए किसको जीरो करोगे, जैसे ही आप रो अप्लाई किए तुरंत normal form में याद रखना कॉलम, किसको जीरो करना है, सी थ्री को, किसके रिस्पेक्ट में करना है, सी टू के। यहाँ पे वैल्यू क्या है दोस्तों, minus three by five. C four को with respect to C two value क्या आएगा, seven by five minus form में। तो क्या चेंजेस होगा दोस्तों, चेंजेस में वह देखो one zero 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 perfect है, जीरो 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 परफेक्ट है, टू वाला वैल्यूज भी सेम होगा दोस्तों, कोई चेंजेस नहीं होगा। और ये दोनों फॉर्मूले के लिए ये दोनों जीरो हो जाएंगे। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या बोला कि अगर कभी भी आप कॉलम का फॉर्मूला अप्लाई करते हो तो उसमें कोई चेंजेस नहीं है, बस ये दोनों जीरो लिखो, बाकी सेम सब यहाँ पे सेम रखो। Twenty two by five, thirty three by five, twenty two by five as it is सभी लिख दिया। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद दोस्तों मैं चाहता हूँ कि मैं इसको कॉपी करूँ और मैं नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ूँ।
यस, अब हम क्या करेंगे दोस्तों, देखो अब ये वाले स्टेप पे इसको वन करो, कौन से रो में दोस्तों, आर थ्री में, divide by thirty three by five, जानबूझ के लिखा हो, फाइव मल्टीप्लाई बाय थर्टी थ्री भी हो सकता है, माइनस करके भी काम हो जाएगा, पर जानबूझ के कि कोई भी नंबर आया तो हर बच्चा, एक नॉर्मल बच्चा भी मेरा ये सम देख के समझ जाएगी भाई यहाँ पे जो नंबर है उससे डिवाइड करो। अगर मैं डिवाइड करता हूँ तो यहाँ पे चेंजेस क्या आते हैं, देखो ये वन है, ये जीरो है, ये जीरो है, ये जीरो है, ये जीरो है, ये वन है, जीरो है, जीरो है, ये जीरो है, ये जीरो है। इसको अगर इसी नंबर से डिवाइड करूंगा तो वन आएगा। हाँ, अगर देखो ये वाला पार्ट आपको नहीं समझ रहा है तो twenty two by five divide by thirty three by five, तो फाइनली यहाँ पे टू बाय थ्री आंसर आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ तक का पार्ट होने के बाद देखो ये ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है, ये थर्टी थ्री बाय फाइव और ये ट्वेंटी टू बाय फाइव। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद दोस्तों फिर से वही रूल हम करेंगे। देखो वन आया तो नीचे ज़ीरो, बाजू में ज़ीरो, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ पे आर फोर हमारा जीरो लाना है। अब विथ रिस्पेक्ट टू इसका लूंगा हेल्प तो आर थ्री का, और यहाँ पे minus thirty three by five. तो यहाँ पे चेंजेस क्या आएगा दोस्तों, देखो अब हम अपने डेस्टिनेशन की ओर पहुंच रहे हैं। अब देखो दोस्तों वन है, जीरो है, जीरो है, जीरो है, जीरो है, वन है, जीरो है, जीरो है, जीरो है, जीरो है, वन है। आर थ्री भी सेम होगा दोस्तों, तो टू बाय थ्री सेम है, बस आर फोर चेंज होगा। तो आर फोर चेंज करते टाइम ये जीरो है, जीरो है। ये देखो यहाँ पे तो मैं मेन फॉर्मूला ला रहा हूँ जीरो लाने के लिए, तो ये तो डायरेक्ट जीरो है, और ये सॉल्व करना होगा फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। आर फोर कितना है दोस्तों, twenty two by five minus thirty three by five into यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, into two by three, R three का हेल्प लेना है ना, तो टू बाय थ्री। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे आंसर कितना आ रहा है, जीरो। अब दोस्तों ये वाला पार्ट होने के बाद हमें क्या करना है दोस्तों, कॉलम अप्लाई करना है। कॉलम में किसको जीरो करना है दोस्तों, सी फोर को, विथ रिस्पेक्ट टू क्या लूंगा, सी थ्री और माइनस टू बाय थ्री। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो one zero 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 one zero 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 one, देखो दोस्तों सी फोर पे बस अप्लाई होगा, सी फोर होगा तो सी फोर जीरो हो जाएगा, and zero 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 zero. Almost यहाँ पे पूरा का पूरा पार्ट अपने आप आ गया। अब मुझे बताओ यार, रैंक ऑफ normal form में आ गया, rank of matrix क्या है दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे, देखो one one one, three time one है, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे दोस्तों, rank of matrix which is equal to कितना आएगा दोस्तों, थ्री। तो देखो बहुत ही सिंपल तरीके से पूरा का पूरा पार्ट हमने सॉल्व किया। जैसे मैंने स्टेप्स बताया वैसे स्टेप्स में आपको पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व करना है बहुत ही अच्छे तरीके से। अगर आप और भी एग्जाम्पल चाहते हो तो मैंने बोला है कि आप हमारे Pradeep Giri Academy application से जुड़ सकते हो, जहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से सभी चीज़ें हम कवर करा रहे हैं, तो वहाँ पे आप जुड़ के अपनी चीज़ों को अच्छे से कंप्लीट कर सकते हो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।